बिहार में साल 2016 से पूर्ण शराबबंदी है। इसके बावजूद भी जहरीली शराब से लगातार मौतें हो रही हैं। एक बार फिर से नीतीश कुमार शराबबंदी को लेकर समीक्षा कर रहे हैं। क्या समीक्षा का कोई परिणाम निकलेगा? इस को लेकर बातचीत करने के लिए हमारे साथ पॉलिटिकल एक्सपर्ट डॉक्टर संजय खुद मौजूद हैं। सीधे उनसे ही जानते हैं, क्या इसका कुछ परिणाम अच्छा निकलेगा?
निश्चित रूप से निकलेगा। जब समीक्षा होती है चीज़ों की तो निश्चित रूप से परिणाम निकलेगा। अब जब मुख्यमंत्री जी को ये बात पता है कि जहरीली शराब से मौत हो रही है, मुख्यमंत्री जी को पता है कि शराब की बड़ी बड़ी खेपें पकड़ी जा रही है, जब मुख्यमंत्री जी को पता है कि असली शराब की बोतलों में नकली शराब डाल करके और वो एक स्मगलर का एक ग्रुप काम कर रहा है जो शराब परोस रहा है और जिस पर विपक्ष भी हमलावर है कि यह घर घर में शराब की डिलीवरी हो रही है, तो आखिर मुख्यमंत्री जी जब अपने डीजीपी, चीफ सेक्रेटरी के साथ जो डीएमएसपी के साथ जो एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग आज करने जा रहे हैं या जो एक्साइज के पदाधिकारी हैं, तो उनसे तो बात करेंगे ही कि जब हमने शराबबंदी लागू करा दी तो आखिर ये एग्जीक्यूट क्यों नहीं हो पा रहा है, इम्प्लीमेंट क्यों नहीं ठीक से हो रहा है। तो मूल जो हमको लगता है कि समीक्षा में इसके इम्प्लीमेंटेशन पर वो बात करेंगे कि आखिर जब शराब में कोई फैक, की फैक्ट्रियां बिहार में नहीं है तो ये बाहर से शराब अगर आ रही है तो हमारी सीमाओं को तो पार करके ही शराब आ रही है, तो क्या सीमाओं पर सख्ती नहीं है जिसकी वजह से आसानी से शराब की डिलीवरी हो रही है? अगर वो वहाँ से निकल भी जा रहे हैं तो क्या डिस्ट्रिक्ट में लोग विजिलेंट नहीं हैं? क्या कोई हमारा खुफिया रिपोर्ट इस बात की जानकारी नहीं दे रही है कि शराब की बड़ी बड़ी खेपें आपके यहाँ आ रही हैं? वहाँ से भी अगर डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है शराब तो क्या इनको नहीं पता है? एक तो ये। दूसरी बात, अगर गांव-गांव में, कस्बे में, छोटे-छोटे ये में अगर शराब बन रहा है तो शराब कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि छुप करके बन रहा है और छुप करके बिक जा रहा है। अगर कहीं बन रहा है तो उस गांव के लोगों को पता है, उस कस्बे के लोगों को पता है। मुख्यमंत्री जी शायद इस पर भी बात करेंगे कि क्या एक्साइज विभाग क्या कर रहा है, पुलिस क्या कर रही है, चौकीदार और जो थानेदार हैं वो क्या कर रहे हैं। तो इसकी समीक्षा करेंगे कि आखिर शराबबंदी को फेलियर क्यों हो रहा है बिहार में, जिसके लिए विपक्ष हमलावर है। अब अगर वो कसते हैं, लगाम लगाते हैं, और एक सबसे महत्वपूर्ण बात जो इसमें है वो रेस्पॉन्सिबिलिटी देने की बात है कि अगर ये रेस्पॉन्सिबिलिटी दे देते हैं कि अगर शराब बनते हुए या शराब बिकते हुए या शराब आते हुए या शराब की तस्करी करते हुए अगर आपके क्षेत्र में, आपके ज़िले में, आपके ब्लॉक में अगर पकड़ा जाएगा, इसके लिए आप रेस्पॉन्सिबल होंगे, आप इन चीज़ों को देखेंगे, तो मैं समझता हूं कि समीक्षा बैठक की एक बड़ी उपलब्धि होगी। मुख्यमंत्री जी क्या गाइडलाइन देते हैं ये तो समीक्षा के बाद पता चलेगा।
क्या आपको लगता है कि बिना अधिकारी, पुलिस अधिकारी के मिले भगत के ये सब पॉसिबल है?
नहीं संभव है। ये तो जो इनके संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष हैं उपेंद्र कुशवाहा जी जेडीयू के, वो तो बोल चुके हैं कि 80% लोग जो हैं वह इन तस्करों की मदद में खड़े हैं।
कुछ लोग ही हैं जो ईमानदारी से शराबबंदी को चाहते हैं कि हम इम्प्लीमेंट कराएं। तो जब इनके संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा जी खुलकर के इस बात को बोल रहे हैं तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि इसमें इनको सहयोग नहीं मिल रहा है।
आपके अनुसार से क्या कुछ एक्शन लेना चाहिए और क्या कुछ इनको करना चाहिए?
हमारे अनुसार से जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं और पुलिस सुपरिटेंडेंट हैं, पहले इनको रिस्पॉन्सिबल ये बनाएं और जिस दिन वो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और पुलिस सुपरिटेंडेंट को ये बना देंगे, वो अपने अंदर के जो मातहत अधिकारी हैं उनको वो टाइट कर देंगे और निश्चित रूप से जब वो टाइट होंगे तो न यहाँ जहराली जहरीली शराब बनेगी न जहरीली शराब बिकेगी। इसलिए उस स्तर पर इनको काम करने की ज़रूरत है। केवल दिशा निर्देश दे देने से चीज़ें एग्जीक्यूट नहीं हो पाएगी।
तो बिल्कुल साफ तौर पर अपना सुना संजय जी ने साफ तौर पर बताया है कि पुलिस अधिकारी, जिले के जो पुलिस अधीक्षक हैं और डीएम हैं, उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी देना अति आवश्यक है, तभी इस पर कहीं ना कहीं लगाम लगाया सकता है। फिलहाल पटना सिटी भारत के लिए राहुल सिंह।